नमस्कार दोस्तों, स्वागत है Sahi Gaadi चैनल पर। मैं हूं shrangar और आज मैं आपके लिए कुछ नई इन्फॉर्मेशन लाया हूं जो कि है कार के इंश्योरेंस से संबंधित। आप सभी के पास गाड़ी तो होगी, टू व्हीलर, अगर फोर व्हीलर या फिर सिक्स व्हीलर या फिर जितने भी व्हीलर आपके पास है, ऐसी कार या बाइक आपके पास है, उनमें आप इंश्योरेंस लेते हैं और कभी-कभी आपको आपका दिमाग ख़राब हो जाता है कि यार इंश्योरेंस लेना ज़रूरी क्यों है। तो इसका आंसर आज मिलेगा। वीडियो को पूरा देखिए और सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए जल्दी से, फिर आगे बढ़ते हैं। बहुत बार दोस्तों एक ख्याल आया होगा गाड़ी खरीदने समय भी और अगले साल जब इंश्योरेंस पटाना पड़ता है तब भी कि यार मेरा पैसा मैं किधर भी खर्च करूं, सरकार को इससे क्या है, मतलब क्यों मेरे ऊपर फ़ाइन बैठा दिया जाता है कि नहीं आप इंश्योरेंस नहीं लेंगे तो हज़ार रुपये फ़ाइन पड़ेगा, पुलिस वाले पकड़ लेते हैं, इंश्योरेंस नहीं है तो फ़ाइन मिटा देते हैं, फिर फ़ाइन भरना भी पड़ता है और इंश्योरेंस भी खरीदना पड़ता है, गाड़ी नहीं चला सकते हो बिना इंश्योरेंस के, इंश्योरेंस के पेपर मांगे जाते हैं। बहुत बार ख्याल आया होगा कि मैं एक मशीन ले रहा हूँ, उसका इंश्योरेंस क्यों करवाऊँ, मेरे को करवाना है तो करवाऊँ, नहीं करवाना है तो ना करवाऊँ। चलिए इसका आंसर जानते हैं। दोस्तों होता क्या है, हमारे कंट्री में एक घंटे के अंदर पचास एक्सीडेंट होते हैं पूरी कंट्री में। अब ये जो है काफ़ी पुराना आंकड़ा है, अभी हो सकता है कि सिक्सटी सेवेंटी एक्सीडेंट्स भी हो रहे हैं। अब आप सोच सकते हैं एक घंटे के अंदर इतने सारे एक्सीडेंट हो रहे हैं। अब जिसका एक्सीडेंट हुआ है, किसी के पास छोटी गाड़ी है, किसी के पास बड़ी गाड़ी है, अगर आपके पास बाइक है, आप तो गिर गए, आपकी गाड़ी पूरी तरीके से चकनाचूर हो गई, तो उसका पैसा आपको पूरा भरना पड़ेगा ना। तो यही चीज़ है कि आपके ऊपर एकदम से लोड ना आए जिसकी वजह से आप बहुत समय तक वो चीज़ पे करते रहें। सरकार का ये नियम है, मोटर व्हीकल एक्ट 1988 में चैप्टर 11 में 146 से 164 तक ये साफ-साफ लिखा गया है कि भाई आपको इंश्योरेंस लेना ही पड़ेगा अपनी गाड़ी के लिए। क्यों? आप बहुत पैसे वाले हैं, आपकी गाड़ी है, आपने इंश्योरेंस नहीं ले रखा है, गाड़ी ठुकी तो आप तो अपनी गाड़ी बनवा लेंगे, जिसको ठोका अगर वो पैदल चल रहा था या साइकिल पे था तो उसकी तो वो तो कुछ कर ही नहीं सकता और वो अपना इलाज कैसे कराएगा। तो ये भी इंश्योरेंस होता है दोस्तों, थर्ड पार्टी इंश्योरेंस जो आपकी गाड़ी में होता है ना, उस बंदे के लिए भी होता है कि उसका अगर कुछ नुकसान हुआ है तो वो भी ठीक हो जाएगा। तो ये जो है सिर्फ आपके लिए नहीं सीमित होता है, ये सामने वाले के लिए भी सीमित होता है, इस सामने वाले के लिए भी काम का होता है। अब अगर आपकी गाड़ी में इंश्योरेंस नहीं है तो आपको पूरे पैसे देने पड़ेंगे अपनी गाड़ी को सुधारने के लिए, और साथ ही इंश्योरेंस नहीं था उसके लिए फ़ाइन भी सरकार लगाती है क्योंकि आपने इंश्योरेंस नहीं लिया है, क्योंकि रूल है। और अगर आपका गाड़ी का इंश्योरेंस था तो आपको बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा जो है सपोर्ट मिल जाता है इंश्योरेंस कंपनी से। ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि पूरा पैसा कंपनीज देती हैं, गाड़ी नहीं हो तो पूरा कंपनी पैसा देती भी है, लेकिन अगर गाड़ी थोड़ी पुरानी है तो थोड़ा कम पैसे मिलते हैं, लेकिन आपके जेब पर उतना बड़ा आघात नहीं होता जितना बड़ा हो सकता था गाड़ी में कुछ भी डैमेज हुआ हो। तो सिंपल सिंपल बोलना चाह रहा था दोस्तों कि एक घंटे में अगर 50 एक्सीडेंट हो रहे हैं, उसमें से 48 लोगों का भी इंश्योरेंस है तो उन लोगों के पैसे काफ़ी ज़्यादा बच जाते हैं। तो मेन फोकस रहता है कि आप इंश्योरेंस लीजिए। अगर आप बोलेंगे बाकी मशीनों पर क्यों नहीं है, तो जो मशीनें घर में रखने के लिए आपने पचास हज़ार का कंप्यूटर खरीदा है, अब वो घर में रखा रहेगा, उसका इंश्योरेंस आप लेना चाहें ना लें, उससे किसी को किसी प्रकार की हानि नहीं होने वाली है। अब वो फूटना जो होता है वो बहुत रेयर केस में होता है, वैसे भी कंप्यूटर में बैटरी होती नहीं तो वो फूटेगा नहीं, तो उससे किसी को हानि नहीं हो सकती, ना ही आपको कुछ प्रॉब्लम हो सकती है, मतलब मेंटली हो सकती है, फिजिकली नहीं हो सकती है, ना ही <clears throat> किसी थर्ड पार्टी को आप कुछ उससे नुकसान पहुंचा सकते हैं। लेकिन अगर आपके पास गाड़ी है तो आपकी गाड़ी आप रोड पर चलाएंगे और आपको भी नुकसान हो सकता है, गिर पड़ सकते हैं, लग सकती है और किसी और को भी नुकसान पहुंचा सकते हैं। तो ये चीज़ सरकार ने काफ़ी ज़्यादा गहन अध्ययन करके सोची है, इंश्योरेंस करवाई है। अब इंश्योरेंस के ऊपर काफ़ी सारे आपके जो है डिटेल्स भी लिखी होती है, तो आपकी गाड़ी का नंबर होता है, चैसी नंबर होता है, इंश्योरेंस नंबर होता है, सारी चीज़ें इन्फॉर्मेशन उसके ऊपर मिल जाती है। हालांकि आपको एक चीज़ बता दूं कि इंश्योरेंस जो होता है उसकी सेकंड कॉपी भी चल जाती है, ऐसा नहीं है कि आपको उसको ओरिजिनल दिखाना पड़े। जब आप कभी भी पुलिस वगैरह वाले पकड़ते हैं ना तो वो लोग बोलते हैं यार ड्राइविंग लाइसेंस वगैरह सब ओरिजिनल रहना चाहिए, आरसी ओरिजिनल रहना चाहिए गाड़ी की। लेकिन इंश्योरेंस के मामले में छूट है कि आप उसे का डुप्लीकेट वर्जन या फोटोकॉपी भी दिखा सकते हैं, बट mandatory है गाड़ी का कराना चाहिए। डेट टू डेट अगर नहीं आता तो फिर आपके ऊपर फाइन हो सकती है। सो बेसिकली पंद्रह साल सोलह साल के लिए आप एक गाड़ी खरीद रहे हैं, मतलब जितनी कार, कार की एक एज होती है वही बता रहा हूँ, कार की एज जो होती है, अगर इतने समय के लिए आप गाड़ी खरीद रहे हैं तो आ, उसके बीच में कभी ना कभी कोई खुदा ना खास्ता कोई हादसा हुआ तो उसमें आपके काफ़ी सारे पैसे बच जाते हैं। खुद को जो इंजरीज हुई है वो भी कवर होती हैं, गाड़ी को जो इंजरीज हुई हैं वो भी कवर होती हैं और थर्ड पार्टी को जो इंजरीज हुई हैं वो भी कवर होती हैं। सबके अलग अलग नियम होते हैं, लेकिन mandatory होना काफ़ी ज़्यादा आपके फ़ायदे में चला जाता है। और एक और चीज़ दोस्तों, काफ़ी सारे लोगों को ये नहीं पता है कि अगर इंश्योरेंस आप करा रहे हैं, आपकी गाड़ी में आपने साल भर कुछ भी क्लेम नहीं किया और नेक्स्ट टाइम फिर इंश्योरेंस खरीद रहे हैं, तो उसके लिए काफ़ी आपको एक बोनस भी दिया जाता है कि आपने पिछली बार क्लेम नहीं किया था, मतलब पूरा पैसा जो आपका गया वो डूब नहीं गया है कि आपने क्लेम ही नहीं ले पाया, डूबा नहीं, उसमें से काफ़ी ज़्यादा बोनस आपको वापस भी मिल जाता है या फिर वो आगे कैरी ऑन भी किया जा सकता है। आपको बात करनी होगी अब अपने इंश्योरेंस प्रोवाइडर से। सो बेसिकली इंश्योरेंस खरीदना अपनी लाइफ बचाने के जैसा है, अपनी अपना मनी बचाने के जैसा है, क्योंकि कई बार हम ये करते हैं कि आठ लाख की गाड़ी थी वो पूरी तरीके से ख़राब हो गई है, अब उसमें छः सात लाख रुपए का खर्चा आता है और इंश्योरेंस रहने पर आपको पूरी तरीके से गाड़ी नहीं मिल जाती, मतलब एक्स शोरूम मनी जो है, एक्स शोरूम प्राइस जो है पूरा का पूरा वापस मिलता है। इंश्योरेंस नहीं है तो फिर काफ़ी दिक्कत हो जाती है। और एक और ख़ास बात है, एक और अच्छी बात है दोस्तों इंश्योरेंस की, कि अगर आप जो है ओनर हैं गाड़ी के, लेकिन आप ड्राइवर से गाड़ी चलवाते हैं या काफ़ी ज़्यादा लोग आपकी गाड़ी जो है चलाते होते हैं ना, इंश्योरेंस ना होने पर ज़्यादा मुश्किलें हो सकती है, क्योंकि कोई कब गाड़ी आपकी ठोक देगा आपको नहीं पता और फिर वो पूरा पैसा आपको भरना होगा। लेकिन इंश्योरेंस है तो आप आ, दिलदार होकर के किसी को गाड़ी दे सकते हैं कि भाई चलो अगर तूने कुछ किया भी तो गाड़ी तो मेरी बच जाएगी। सो, उसको mandatory करने का, इंश्योरेंस को ज़रूरी करने का एक ही कारण है दोस्तों कि सरकार ने रूल बनाया हुआ है जिसको आपको फॉलो करना ही होगा, नहीं करेंगे तो फाइन जाएगा, आपको फाइन देना पड़ेगा और इंश्योरेंस भी कराना पड़ेगा, मतलब double amount of money pay करना पड़ता है ऐसे समय पर जब आप आ, रूल्स ब्रेक करते हैं। इसके अलावा अगर आप इंश्योरेंस नहीं करवाते हैं और आप नहीं करवाना भी नहीं चाहते, फ़ाइन भी नहीं भरते, तो तीन महीने की जेल भी हो सकती है। सो अपनी गाड़ी का इंश्योरेंस हमेशा रखिए। हाँ, एक और चीज़ बताना चाहूँगा इसके बारे में, ज़रूरी है जो, अगर इंश्योरेंस आपका ख़त्म हुआ है उसके बाद आप पाँच छः दिन डिले करके नया इंश्योरेंस लेते हैं तो आपकी गाड़ी की वैल्यू कम हो जाती है। जितनी गाड़ी की वैल्यू है उसको मेंटेन रखने के लिए आप इंश्योरेंस टाइम पर कराइए, एक मतलब कुछ भी डिले मत रहने दीजिए। डिले रखेंगे तो गाड़ी की वैल्यू कम होगी और जब क्लेम करने की बारी आएगी तो आपको वैल्यू भी कम ही मिलती है। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा, आपको कुछ नई बात पता हो तो ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताइएगा। फिलहाल इतना ही।